हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर ट्वेंटी की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है OUR FIVE SENSES। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है match the names with correct picture. बच्चों नेम्स को सही पिक्चर से मैच करना है। फर्स्ट है आई, आई मीन्स होती है आंख, तो बच्चों ये है आई, इसके साथ मैच करेंगे। ईयर, ईयर मीन्स क्या होता है? कान, तो बच्चों ये है ईयर, इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है नोज, नोज मीन्स क्या होती है बच्चों? नाक, तो बच्चों ये है नोज, इसके साथ मैच करेंगे। टंग, टंग मीन्स क्या होती है? जीभ, तो बच्चों ये है टंग की पिक्चर, इसके साथ मैच करेंगे। अब है question number two, fill in the blanks using correct word given below. नीचे दिए गए वर्ड्स में से सही वर्ड चूज करके ब्लैंक्स को फिल करेंगे। स्मेल, स्मेल मीन्स होता है सूंघना। हियर, हियर मीन्स सुनना। सी मीन्स देखना। टेस्ट मीन्स चखना। फर्स्ट है we use our nose to, हम अपनी नाक का यूज किस लिए करते हैं? टू स्मेल, सूंघने के लिए। Our ears help us to the sounds, हमारे कान आवाज को मदद करते हैं क्या करने में? सुनने में, तो यहाँ लिखेंगे हियर। नेक्स्ट है our tongue helps us to the food, हमारी जीभ भोजन को क्या करने में हेल्प करती है, तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे टेस्ट, चखने में या टेस्ट करने में। नेक्स्ट है we use our eyes to, हम अपनी आंखों का यूज क्यों करते हैं? सी, देखने के लिए। अब है बच्चों question number three, some sentences are given below, नीचे कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं। Put right in front of right sentence, सही वाक्य के सामने सही का निशान लगाना है। And cross in front of wrong sentence, और गलत का निशान जो गलत वाक्य है उनके सामने लगाना है। फर्स्ट है we smell with our ears, हम अपने कानों से सूंघते हैं, तो बच्चों ये गलत है, यहाँ पर गलत का निशान लगाएंगे। हम अपने ईयर्स से सुनते हैं। नेक्स्ट है we can see with the help of our eyes, हम अपनी आंखों की सहायता से देखते हैं, देख सकते हैं, तो बच्चों yes of course it is right. Next है we taste with the help of our tongue, हम अपनी जीभ की सहायता से, जीभ की हेल्प से टेस्ट करते हैं, चखते हैं। Yes it is also true, यहाँ पर भी बच्चों राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट है we feel the heat of the sun with our nose, हम अपनी नाक से सूर्य की जो गर्मी होती है उसे फील करते हैं, तो बच्चों दिस इज रॉन्ग, ये गलत है, क्योंकि हम जो हीट है सन की उसे किससे फील करते हैं? अपनी स्किन से फील करते हैं, तो बच्चों यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे। नेक्स्ट है life skill, clean your room, बच्चों अपने कमरे को साफ करेंगे आप। Activity clean your room in the supervision of your parents, अपने पेरेंट्स की देखरेख में आप अपने कमरे की सफाई करेंगे।
संस्कार शाला। When you talk you are only repeating what you already know. जब आप बात करते हो इट मीन्स इसका मतलब होता है कि आप केवल वही दोहरा रहे हैं जो कि आप पहले ही जानते हैं। बट इफ़ यू लिसन, लेकिन यदि आप सुनते हैं, you may learn something new, तो आप कुछ नया सीख सकते हैं। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे include sprouts of pulses and chana in your diet. आप अपनी डाइट में अंकुरित चने और दाल लेंगे। As they are high in protein, जैसा कि उनमें प्रोटीन अधिक होता है। एक्टिविटी में make sprouts at home with the help of elders in your family. आपके परिवार में अपने एल्डर्स की मदद से आप दालों को या फिर चने को अंकुरित करेंगे। गेम, गेम में आज क्या करेंगे? Play antakshari with your family. अपनी फैमिली के साथ अंताक्षरी का गेम खेलेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, अपने गृह कार्यों को समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.